जेएसएससी की तरफ से 2023 में JSSC EXAM 2023 का कैलेंडर जारी कर दिया है। तो इस वर्ष जेएसएससी से की ओर से कौन-कौन से विज्ञापन के लिए एग्जाम लिया जाएगा, इसका कैलेंडर जेएसएससी ने आज अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी कर दिया है। इस कैलेंडर के जारी होने के बाद विरोधियों का मुंह अब बंद होगा कि हल्ला करते रहेंगे। तो देखते हैं JSSC exam Callender 2023। देख सकते हैं यह जेएसएससी की तरफ से आगामी परीक्षाओं का कैलेंडर 2023 जारी किया गया है। तो सबसे पहले नंबर पे है झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा, जिसका ऑनलाइन एग्जाम होगा। और साथ में यह ही बताया है कि ऑनलाइन एग्जाम ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन। तो प्रयोगशाला का एग्जाम जो होगा इसका विज्ञापन भी जारी हो गया है। यह ऑनलाइन मोड में होगा, सीबीटी मोड में। कब से कब होगा? परीक्षा आयोजन की संभावित तिथि है जून 2023 का अंतिम सप्ताह, यानी कि जून में इसका लैब असिस्टेंट का एग्जाम हो जाएगा। उसके बाद है पीजीटी, पीजीटी का भी ऑनलाइन है, इसका भी विज्ञापन आ गया है। तो विज्ञापन जो है इसका exam date कब है? जुलाई 2023 का द्वितीय सप्ताह है। जून में आपका लैब असिस्टेंट है, जुलाई में आ गया पीजीटी वाला। इसके बाद है सीजीएल, सीजीएल जो होगा नहीं डिप्लोमा, डिप्लोमा वाला तीसरे नंबर पे डिप्लोमा वाला आता है, सीबीटी मोड में होगा। इसका विज्ञापन कब आएगा? मई 2023 के दूसरे सप्ताह में संभावित है और इसका एग्जाम होगा अगस्त 2023 का प्रथम सप्ताह में। इसके बाद है JSSC CGL most awaited vacancy, और सीजीएल जो है ऑफलाइन मोड में होगा, ओएमआर सीट पर होगा। इसका विज्ञापन कब आएगा? इसका विज्ञापन कैलेंडर के अनुसार मई 2023 के प्रथम सप्ताह में संभावित, यानी कि मई 2023 में इसका विज्ञापन सीजीएल का आ जाएगा। और इसका एग्जाम कब होगा? एग्जाम के लिए सितंबर तक का समय दिया है, सितंबर 2023 का प्रथम सप्ताह, और इस बार 3 से 4 शिफ्ट में यह एग्जाम आयोजित किया जाएगा। और पांचवा देखते हैं झारखंड नगरपालिका सेवा संवर्ग नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा 2023, नगरपालिका वाला भी आपका ऑफलाइन होगा और मई 2023 के प्रथम सप्ताह में विज्ञापन जारी होगा। छठा है उत्पाद सिपाही, उत्पाद सिपाही का एग्जाम जो है ऑफलाइन होगा और इसका मई 2023 के दूसरे सप्ताह में इसका विज्ञापन आ जाएगा। इसके बाद है महिला पर्यवेक्षिका, जिसमें लगभग 400 आसपास पोस्ट है। इसका विज्ञापन कब आएगा? इसका विज्ञापन जो है मई 2023 के तृतीय सप्ताह में या तीसरे सप्ताह में, अगस्त 2023 में इसका एग्जाम संभावित है। और एक्साइज कांस्टेबल का जो है फिजिकल डेट संभावित कब है? जुलाई दो से सितंबर 2023 में इसका फिजिकल पहले होगा। देख लेते हैं आठवां आरटीआई इंस्ट्रक्टर वाला, इसका ऑनलाइन मोड में एग्जाम होगा, मई 2023 के अंतिम सप्ताह में इसका विज्ञापन आ जाएगा। इसके बाद है मैट्रिक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा 2023, इसका भी ऑफलाइन है, ये जून 2023 के दूसरे सप्ताह में इसका विज्ञापन आएगा। इसके बाद है इंटरमीडिएट सह कंप्यूटर, यानी कि टेन टू प्लस टू वाला जो इंटरमीडिएट वाला एग्जाम था उसका भी ऑफलाइन एग्जाम होगा। इसका विज्ञापन जून 2023 के प्रथम सप्ताह में संभावित है और अगस्त 2023 में इसका एग्जाम संभावित है। और फिलहाल अभी जेएसएससी की तरफ से 10 परीक्षाओं का कैलेंडर जारी किया है, लेकिन यह कैलेंडर फिलहाल शुरुआती रूप में से जारी किया है, भविष्य में इसमें संशोधन हो सकता है, लेकिन फिलहाल 10 विज्ञापन का इसमें जिक्र किया गया है और इसका परीक्षा तिथि भी घोषित कर दिया है। आप इसके अनुसार तैयारी जारी रख सकते हैं। और बात रही कि यह विज्ञापन 100% लॉक करके आएगा, 90-10 के रेशियो में आएगा, 60-40 में, तो यह विज्ञापन जो है सिक्सटी टू फोर्टी वाला जो नियोजन नीति है उसी के आधार पर आ रहा है। झारखंड सरकार अभी इस नियोजन नीति पर एक स्टेप भी पीछे नहीं हट रही है, तो ध्यान दीजिएगा। सिक्सटी टू फोर्टी आपका कंपटीशन थोड़ा टफ होने वाला है, इसलिए अपनी प्रतियोगिता परीक्षा की जो तैयारी कर रहे हैं उसको थोड़ा जारी रखिएगा और आंदोलन जीवियों के चक्कर में नहीं पड़िएगा, अपनी तैयारी जारी रखिएगा। जेएसएससी अपने एग्जाम निर्धारित समय में लेने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि 2024 में इलेक्शन भी है, इसलिए निर्धारित समय अवधि में यह सारी प्रक्रिया पूरी करने की भरपूर प्रयास रहेगा। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।